क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखिए, dailycurrentaffairs में 15 दिसंबर का currentaffairs आपको हिंदी English दोनों भाषाओं में मैं आपके सामने लेकर आया हूं। रोज़ सुबह 6 बजे आपको ये currentaffairs मिलता ही मिलता है और हमारा जो टेलीग्राम का चैनल है उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। हमारा एक ही ऑफिशियल नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं nine six five zero three four seven two seven two. ठीक, हमारे आज के जो Topics हैं 15 दिसंबर के, जो कि prelims और मेंस एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं, UPSC, UPPSC, BPSC और अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए, वो है ये। इसमें ये टॉपिक तो होते ही हैं, इसके साथ में इसमें मैं facts, आपको concepts, basic understanding, interlinking, value addition, ठीक, ये सारी चीज़ें करके बताता हूँ ताकि आपको इस टॉपिक की तो बातें, facts और कॉन्सेप्ट्स हम समझ में आई आए, साथ ही साथ और भी जो चीज़ें इससे इंटरलिंक्ड हैं वो भी आपको याद रहें एग्ज़ाम तक। ट्रिक्स भी इसमें मैं बताता हूँ। ठीक, कौन-कौन से Topics हैं? GREENFIELD AIRPORTS सेकंड एडिशन अभी हुआ है, WATER INNOVATION CHALLENGES, जल नवाचार चुनौतियां। ठीक, NEW GAS STOVE अभी बनाया गया है domestic PNG के लिए। पीएनजी क्या है? Piped natural gas. Lokpal भी अब ऑनलाइन हो गया है, देखेंगे। ABU ROBOCON 2022 india के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ख़ास तौर पे दूरदर्शन के लिए, जानेंगे पूरी चीज़। और ये आपका क्यू वाणिज्य जो है, यानी कि क्विक जो है वाणिज्य या फिर Q-COMMERCE, इसके बारे में देखेंगे क्या चीज़ है। ये टर्मिनोलॉजी पूछी जा सकती है, इससे संबंधित मैंने आप लोग के लिए मेंस के लिए एक क्वेश्चन भी दिया है, उसको जरूर अटेम्प्ट करिए। टेलीग्राम चैनल पे आप लोग आंसर्स भेज सकते हैं, लिख कर भेजिएगा आराम से। ठीक, बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल जो आपकी कंपनीज होती हैं वो CO-LENDING करें। ठीक, इसके लिए क्या आरबीआई का आया है अभी देखेंगे। इसमें प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग क्या होती है अलग से मैंने वैल्यू एडिशन करके बताया है। United Nation Convention on the Laws of the Sea, तो इससे रिलेटेड क्या चीज़ें भारत ने बोली हैं अभी उसके बारे में देखेंगे, और क्या है ये, कब बना था, कौन-कौन इसमें है, सारी चीज़ें। Supersonic missile assisted torpedo system अभी टेस्ट किया गया है डीआरडीओ के द्वारा व्हीलर आइलैंड पे, ठीक, जो कि ओडिशा में है, इसके बारे में देखेंगे। काफ़ी ज़्यादा डिफेंस में जो है इधर हलचल हो रही है, जो ज़रूरी है कि आप लोग इस पर नज़र रखते रहें और हमारा जो है रिवीजन करते रहें currentaffairs का, ताकि आप लोग को याद रहे। हरनाज संधू, देखिए ये जो है परसों इनका जो है मिस यूनिवर्स बन गए थे, लेकिन आप लोग जैसे को लगता हो कि एक दो दिन बाद क्यों, ताकि ये देखिए कोई ब्रेकिंग news चैनल नहीं है, ठीक, यहाँ पर हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें यह है कि जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, ठीक, हमारे यहाँ पे ये जल्दी नहीं है कि सबसे पहले सबसे सटीक जानकारी आपके पास पहुंचे, इस पे जो है फोकस रहता है। तो ये हरनाज संधू जी से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पे एग्जाम के लिए वो यहाँ पे बताई जाएंगी। हरनाज संधू पे हमें जीवनी नहीं लिखनी है, ठीक है, या फिर नहीं याद करनी है, तो ये वाली बात है। अगला और हमारा पहला टॉपिक जो है आज का है वो है इकोनॉमी और इंफ्रास्ट्रक्चर से, जीएस पेपर 3 से।
देखिए GREENFIELD एयरपोर्ट बनाने के लिए जो है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है। कितने GREENFIELD एयरपोर्ट है? 21। ठीक, अब देखिए ये चीज जो है मंत्रालय, हमारा जो उड्डयन मंत्रालय है, नागरिक उड्डयन सिविल एविएशन का, इसने राज्यसभा में ये बताया। ठीक, अब देखो दो स्टेज होती हैं। ये आपका जो GREENFIELD एयरपोर्ट पॉलिसी है 2008 की, इसमें ये बताया गया है कि दो स्टेज का प्रोसेस होता है, दो उसमें एक तो ये होता है कि साइट क्लियरेंस। तो साइट क्लियरेंस करने के लिए तो भाई स्टेट गवर्नमेंट जहाँ पे बन रहा है वो बताएगा, वो प्रपोजल देगा आपका मंत्रालय को, और मंत्रालय फिर इन प्रिंसिपल अप्रूवल देगा। तो पहला स्टेज क्या है कि स्टेट जो गवर्नमेंट है वो राजी हो, स्टेट साइट क्लियरेंस करे और फिर जो है मंत्रालय को भेजे सिविल एविएशन को, वो इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे देगा। तो ये सेकंड प्रोसेस अभी यहाँ पे, सेकंड स्टेज यहाँ पे पूरी हो चुकी है 21 GREENFIELD एयरपोर्ट को बनाने के लिए कंट्री में। ठीक, कौन सी कब पॉलिसी आई थी? 2008 में आई थी GREENFIELD एयरपोर्ट पॉलिसी। GREENFIELD का क्या मतलब होता है, ब्राउन फील्ड का क्या मतलब होता है, अभी बताऊंगा आप लोगों को। अच्छा, यहाँ पर जो है कौन-कौन इसमें जो है प्रपोजल भेज सकता है सिविल एविएशन को, या तो स्टेट गवर्नमेंट भेज दे या फिर जो भी एयरपोर्ट को डेवलप कर रहा है या फिर एयरपोर्ट डेवलपर। जैसे आप लोगों ने अभी जेवर का मैंने जब आप लोगों को टॉपिक पढ़ाया था तो मैंने बताया था ना कि आपका जो है ये स्विस की जो है कंट्री कंपनी है वो बना रही है, और जैसे जीएमआर है तो ये जो है बनाती है, तो एयरपोर्ट डेवलपर हो गए वो। ठीक है, तो ये चीज़ है। और साइट क्लियरेंस यहाँ पे दे दिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, जो है टाइम टू टाइम अप्रूवल दिया जाता है। इन प्रिंसिपल ग्यारह, इक्कीस GREENFIELD एयरपोर्ट बनाए जाएंगे। अच्छा, GREENFIELD और ये देखिए वैल्यू एडिशन है, GREENFIELD और ब्राउन फील्ड के बीच में डिफरेंस क्या है? GREENFIELD का मतलब होता है बिल्कुल नया, ठीक, स्क्रैच से बनाते हैं, और ब्राउन फील्ड का मतलब है कि पहले से कोई एयरपोर्ट बना है और उसमें मान लीजिए पहले एक ही रनवे था, उसको उसमें तीन रनवे बनाने की बात कही गई है। पहले मान लीजिए कैपेसिटी उसकी जो है सौ फ्लाइट की थी महीने में, तो उसको जो है बड़ा कर रहे हैं, आपका एक्सटेंड कर रहे हैं, तो एक्सपेंड कर रहे हैं आपका, तो उसको जो है तीन सौ कर रहे हैं, तो ये फिर ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट में आएगा। GREENFIELD मतलब कि नए, बिल्कुल नए शुरुआत से, ये दोनों के बीच में डिफरेंस है, इकोनॉमी में आपसे पूछ सकता है। ठीक, हमारा जो अगला टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर थ्री, इन्वायरमेंट से संबंधित। देखिए यहाँ पर जल ही जीवन है, आपने तो ज-, जरूर सुना होगा जिंदगी में, ठीक है। और जल जो है इसकी चुनौतियां बहुत ज़्यादा हो गई हैं, क्योंकि देखो दुनिया में ओशियन बहुत है, खारा पानी बहुत है, लेकिन जो हमारे यूज़ का पानी है वो बहुत ही कम है, जिसे हम फ्रेश वाटर बोलते हैं। और उस पानी में भी अब पोल्यूशन बढ़ रहा है, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, पीने लायक नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए इन चैलेंजेस से निपटने के लिए, और निपटना भी है नवाचार रूप से, यानी कि इनोवेटिव सॉल्यूशंस को ढूँढने के लिए जो है डेनमार्क के साथ में भारत की तरफ से नीति आयोग का अटल इनोवेशन मिशन जो है, ये दोनों लोग कोलैबोरेट करते हुए क्या कर रहे हैं भाई साहब, एक जो है WATER INNOVATION CHALLENGES का सेकंड एडिशन अभी कर रहे हैं, पहले भी कर चुके हैं। मेन थीम समझ में आ गया ना, जल से रिलेटेड जितने भी चैलेंजेस हैं उनका सोल्यूशन इनोवेटिव ढूंढना है, उसके लिए काम कर रहे हैं नीति आयोग और डेनमार्क की दोनों लोग, ठीक। तो यहाँ पर अब जो है, अब पूरी चीज देखो सिंपल भाषा में आपको समझा दी, अब इसमें फैक्ट देख लेते हैं। अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग, ठीक, और रॉयल एम्बेसी ऑफ डेनमार्क, ये दोनों लोग जो है इन्होंने सेकेंड एडिशन का जो है स-, दूसरे संस्करण का अभी अनाउंसमेंट कर दिया है WATER INNOVATION CHALLENGE का। और यहाँ पर दुनिया में address the global water views woes, मतलब ये सिर्फ नहीं भारत का नहीं, पूरी दुनिया में इनोवेटिव तरीके से करना है। और ये पार्ट है Indo Danish bilateral green strategic partnership का, ठीक, जो भी हमारे जो है भारत डेनिश द्विपक्षीय हरित रणनीतिक साझेदारी का हिस्सा है। अब एम आई सी डी के, एम हो गया अटल इनोवेशन, इनोवेशन मिशन, और आई सी डी के क्या है, इनोवेशन सेंटर डेनमार्क, इन दोनों की पार्टनरशिप के अंतर्गत और डेनमार्क की एम्बेसी के अंदर जो है आपका डेनमार्क टेक्निकल यूनिवर्सिटी के साथ में ये वाला सेकंड संस्करण भी चलाया जाएगा। इसमें इनिशिएटिव में ये चीज कोशिश की जाती है कि हम इनोवेटिव जो सॉल्यूशंस हैं उनको आइडेंटिफाई करें, नेक्स्ट जनरेशन सॉल्यूशन आइडेंटिफाई करें, टेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी हो सकते हैं, और स-, जो है सॉल्यूशन दें चैलेंजेस के लिए। और इसमें अगर हम लोग को सहयोग चाहिए तो कॉर्पोरेट और, अ, सार्वजनिक जो है उनका भी भागीदारियों का भी हम उपयोग करते हैं। ये इनिशिएटिव जो होगा आपका, ये चैलेंज है, तो भाई चैलेंज को इनोवेशन सोल्यूशन देने के लिए हमें कौन लोग चाहिए, हमें चाहिए यंग टैलेंट जो कि लीडिंग यूनिवर्सिटी से हो, इनोवेशन हब से हो, ठीक, और जो कि हम उनको कुछ स्किल्स देंगे और जो है उनको तैयार करेंगे कि वो जो है इनोवेटिव सॉल्यूशंस दे पाए, ठीक है ना। ये इनिशिएटिव जो है ये इसी के लिए है। और विनर जो भी होगा चैलेंज का वो रिप्रेजेंट करेगा india को इंटरनेशनल वाटर कांग्रेस 2022 में, ठीक। जो भी विनर इस चैलेंज का निकलेगा वही सबको ढूंढते हुए यंग टैलेंट को देखे आएँगे, स्किल देंगे, फिर कोई जीतेगा भी तो, तो उसको जो है india का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा, मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय जल कांग्रेस 2022 में, ठीक। और जो डेनमार्क की एम्बेसी india में है और डीटीयू डेनमार्क टेक्निकल यूनिवर्सिटी, ये प्रिपेयर कर रहे हैं इंडियन के जो भी पार्टिसिपेंट्स होंगे for global next generation water action programme, ठीक। Global next generation water action programme के लिए डीटीयू काम कर रहा है, जो कि डीटीयू के द्वारा ही जो है आपका आयोजित किया जाता है। चलिए यहाँ पे मैपिंग देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए डेनमार्क, डेनमार्क का एरिया है ये, इसकी कैपिटल है कोपनहेगन। को जो भी कैपिटल स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की हैं वो उसके आसपास के लेटर के हैं। जैसे स्वीडन है तो स्वीडन में क्या है कि आपका स्टॉकहोम होगी, ठीक। नॉर्वे है तो आपका अगर देखो आप एबीसीडी अगर पढ़ो तो उसमें एम एन ओ पी, ठीक, तो एन के बाद कौन सा लेटर आ रहा है, ओ, ओ से है मतलब ओस्लो, ठीक। आपका डी, डी से पहले कौन सा लेटर आता है, सी, तो सी डी होता है तो सी जो है कोपनहेगन। तो ऐसे आप कैपिटल जो है मार्क कर सकते हैं। सिंपल सी ट्रिक है, आप ये सोचेंगे यार ये क्या ट्रिक हुई, लेकिन इस तरीके को आप यूज कर सकते हैं और भी जगह पे याद करने के लिए, तो ये भी सीख है, इसको जरूर आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। तो कैपिटल की ये ट्रिक हो गई। साथ ही साथ डेनमार्क जो है इसका एक तो ये मेनलैंड है, इसके अलावा एक आइलैंड भी है ग्रीनलैंड, वो भी डेनमार्क का ही हिस्सा है, ठीक। और एक रोचक तत्व ये है कि एक है आइसलैंड जो कि डेनमार्क के वेस्ट में पड़ता है, और डन और, और दूसरा है ग्रीनलैंड, सॉरी ग्रीनलैंड के वेस्ट में पड़ता है, दूसरा है ग्रीनलैंड। अब ग्रीनलैंड पूरा आइस का है और आइसलैंड जो है पूरा ग्रीन है, लेकिन थोड़ा सा नाम में उल्टा पुल्टा हो गया है यहाँ पे, पता नहीं क्यों। तो ये चीज़ है। अच्छा, डेनमार्क के पश्चिम में नॉर्थ सी है और आपके जो है दक्षिण, दक्षिण पूरब में जो है बाल्टिक सी है, ये ध्यान रखना। जर्मनी से ये जुड़ा हुआ है, ठीक, बाकियों से जो है इधर नहीं, ये देखिए ये अलग अलग है, जर्मनी से लेकिन लैंड से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपकी मैपिंग भी होगी, मैपिंग जरूर करो, जो और जो तरीके में जो चीज़ें ध्यान देने वाली चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ, उसी तरीके से लिंक किया करो जब भी मैपिंग एक्सरसाइज आप करें। हमारा अगला जो टॉपिक है, our next topic is related to general studies paper three economy से। देखिए new gas stove for domestic PNG, ठीक, पीएनजी क्या है, पाइप्ड नेचुरल गैस। एक तो आप लोगों ने देखा होगा एलपीजी आती है, ठीक, एलपीजी किससे किससे बनती है बताइए, इथेन ब्यूटेन क्या होता है उसके अंतर्गत, ठीक, और वो कौन सा जो है एक पदार्थ मिलाया जाता है जिसकी वजह से जो स्मेल आती है, ठीक, याद आ रहा है कुछ कि नहीं याद आ रहा है, एम से नाम होता है उसका, तो ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो देखिए एक तो एलपीजी होता है सिलेंडर वाला, जिसको यूज़ करते हैं हम लोग खाना वाना बनाने के लिए, और जिससे रिलेटेड जो है एक उज्ज्वला योजना भी थी, है अभी। तो एलपीजी अलग है, ये पाइप्ड नेचुरल गैस है, इसको भी खाना बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। अब क्या है कि आप लोगों ने शायद देखा होगा एलपीजी के लिए जो स्टोव आते हैं वो अपनी उनकी थर्मल कैपेसिटी होती है सिंपल सा, वो अपना काम धाम करते हैं, भैया खाना वालो खाना वाना हम लोग बनाते हैं उस पर। लेकिन कई बार आपने देखा होगा कि अगर आप उसी स्टोव को पीएनजी में लगा दो, पाइप्ड नेचुरल गैस में, तो ये नहीं चलता है ये वाला स्टोव, और इसमें कुछ संशोधन करना पड़ता है। ये बहुत सारी चीज़ें मैं पढ़ के फिर आपको बताता हूँ, ठीक है ना। तो ये जरूर ध्यान से पूरा जो है शेयर सब्सक्राइब और लाइक जरूर किया करिए। तो इसमें कुछ संशोधन करना पड़ेगा एलपीजी वाले में, तब ये पीएनजी इस पे जो है चल पाएगी। लेकिन यहाँ पर क्या बात करी जा रही है, और इसमें क्या होता है जब हम एडजस्ट करते हैं तो इतनी अच्छी थर्मल एफिशिएंसी नहीं निकल पाती है भैया। नेचुरल गैस और क्लाइमेट चेंज और ऐसा चीज़ों को देखते हुए थर्मल एफिशिएंसी हो, अच्छी हो जाए, दक्षता अच्छी हो जाए, तो भाई साहब हम कम ईंधन का यूज़ करेंगे और ज़्यादा जो है अच्छा खाना पका पाएंगे और ज़्यादा खाना भी पक पाएगा।
ठीक, तो यूसेज बढ़ जाएगा हमारा, ये चीज़ है। तो अब पीएनजी के लिए इसी जो कमी थी इसको दूर कर, दूर, दूर करने के लिए पीएनजी के लिए एक नया गैस स्टोव बनाया गया है डोमेस्टिक पीएनजी में यूज करने के लिए। सिंपल से है और इसमें फ्यूल एफिशिएंसी ज़्यादा है। ठीक, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने इसको बताया है और डेवलप किया गया है ये पीसीआरए यानी कि पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन, और किसके साथ में मिलकर किया है, CSIR Indian Institute of Petroleum जो कि देहरादून में। इंस्टीट्यूशन जो याद रखो, यूपीपीसीएस पूछता है, स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन पूछते हैं। तो इन दोनों ने मिलके ये नया स्टोव बनाया है जिसकी पीएनजी इसमें आप लगा के और जो है ज़्यादा एफिशिएंटली खाना जो है घर पे पका पाएंगे। इसकी जो उच्चतम तापीय क्षमता है वो बहुत बढ़िया है। ठीक, ऑप्टिमाइज किया गया हाईएस्ट थर्मल एफिशिएंसी की, इसकी करीबन 55% है। अगर नॉर्मल आप मॉडिफाइड एलपीजी वाली भी यूज़ कर लो तब भी 40 ही परसेंट आती है। तो ये काफ़ी बढ़िया जो है यहाँ पर किया गया। किसके द्वारा बनाया गया और क्या इसमें जो है आ, क्या मतलब इसका फीचर है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। ठीक, और पीसीआरए इसको प्रमोट करना, अब भैया बना लिया अब इसको बेचना भी तो है, तो प्रमोट कर रहा है न्यूली डेवलप्ड पीएनजी स्टोव को, और इसकी कॉस्ट जो है एलपीजी स्टोव के लगभग बराबर रखी जाएगी। और मार्केटिंग करने के लिए ये जो है इन्होंने एमओयू भी साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन किया है पीसीआरए ने। किसके साथ? Energy efficiency services limited EESL, जो कि जो है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत आती है। ये संस्था का नाम सुन के कुछ याद आ रहा है? ये वही है जो एलईडी बांटती थी, याद आ रहा है ना? ठीक है ना, E energy efficiency services limited ministry of power के अंतर्गत है, यही एलईडी बांटती थी। अब ये न्यू स्टोव पीएनजी वाले भी बांटेगी, मतलब मार्केटिंग करेगी इसके। ठीक, कुछ पैसे मिलेगा पूरे भारतवर्ष में। Our next topic is general studies paper 3 संबंधित है, साइंस और टेक्नोलॉजी का है। वैसे इसको हम उससे भी जोड़ सकते हैं जनरल स्टडीज पेपर 2 पॉलिटी एंड गवर्नेंस से। देखिए लोकपाल जो है ऑनलाइन हो गया है। ठीक, लोकपाल जो है भ्रष्टाचार को रोकने के लिए एक एक्ट आया था, लोकपाल और लोकायुक्त एक्ट 2013। उसमें यह कहा गया कि भाई साहब आप ईमेल कर दो या पोस्ट कर दो या बाई हैंड आप जो है पब्लिक अथॉरिटीज या फिर जो भी सार्वजनिक रूप से जो भी पद अधिकारी हैं, अधिकारी हैं उनके खिलाफ भ्रष्टाचार की शिकायतें आप भेज सकते थे। ठीक, तो जैसा कि आपको पता है ये इसमें टाइम बहुत वेस्ट होता था, कुछ पता भी नहीं चलता था कब पहुंचा और फिर उसके बाद क्या उस पर कार्रवाई हो रही है। तो इन पूरी प्रणाली को जो लोकपाल की है अब उसको ऑनलाइन कर दिया है और ये चीज़ अभी जो है इनॉग्रेट करी हमारे पहले Lokpal of India justice Pinaki Chandra Ghosh. या नाम याद रखो, पूछ सकता है भाई साहब। अब इसमें जितना भी मैनेजमेंट है, प्रबंधन है कंप्लेंट्स का, ऑनलाइन जो है हो गया है लोकपाल के लिए। सभी सिटीजन्स का पूरी कंट्री से, सभी सिटीजन्स लिखा हुआ है नागरिक का, तो क्या फॉरेनर्स इसको कर सकते हैं यूज? आप लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो ये है आपका, और ये इसका जो है आपका वेबसाइट का लिंक दे रखा है। End to end digital solution दे दिया गया है और इसमें जो है एक्ट ये लिखा हुआ है। और आपका कोई भी जांच करानी हो, कंप्लेंट करा करनी हो भ्रष्टाचार संबंधित पब्लिक फंक्शनरीज के लिए जो सार्वजनिक पदाधिकारी हैं उनके खिलाफ, तो जो है और इस लॉ के अंतर्गत आते हैं। तो अभी तक तो जो था सिस्टम वो हैंड के थ्रू, ईमेल के थ्रू, पोस्ट के थ्रू था, अब पूरा जो है ऑनलाइन हो गया है। अच्छा, ऑनलाइन हुआ तो किसी संस्था ने तो बनाया होगा भारत की तरफ से, तो वो बनाया गया है आपका एनआईसी क्लाउड पे ये होस्ट किया गया है। और ये ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी बताऊंगा, ठीक, क्या चीज़ होती है ओपन सोर्स, और इसका सिक्योरिटी ऑडिट, कि भैया ऐसा तो नहीं है कि कोई जो है आके हैक वैक कर ले आसानी से, तो सिक्योरिटी ऑडिट भी जो है यहाँ पर किया गया है सर्ट इन के द्वारा। सर्ट इन क्या होता है? Indian computer emergency response team, जो कि ministry of electronics and information technology के अंतर्गत बनाई गई थी साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2013 के बाद से, ठीक। तो ये आपका जो है इसने सिक्योरिटी ऑडिट किया है, एनआईसी क्लाउड पे ये पोर्टल रहेगा लोकपाल ऑनलाइन का। और ये ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है। ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी का मतलब ये होता है कि it is free to use for all. जैसे डब्ल्यू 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 है यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, ये टिम बर्नर्स ली जो थे उन्होंने इसको कहा कि भैया ये इंटरनेट है दुनिया को जोड़ने के लिए है, इसको हम पेटेंट पेड नहीं करेंगे, इसको हमें बढ़ाना चाहिए। आज तक ये ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है, एनीबडी कैन यूज। जैसे आप विंडोज करते हो तो उसका आपको जेन्युइन खरीदना पड़ता है, लेकिन आपने कभी सुना है कि लाइनक्स है तो वो क्या बोलते हैं, ओपन सोर्स है, तो मतलब इसको फ्री में आप यूज कर सकते हैं सभी लोग। समझ में आ रहे हो? ये होता है ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी। अलग से भी अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए भैया what do you mean by the open source technology, then also you will be able to answer this question, I hope this, ठीक है। तो ये चीज है। इंफॉर्मेशन फीचर, जो जो डिजिटल प्लेटफॉर्म बना है इस पे इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या है ये आपको बता देता हूँ। एक तो भैया शिकायतकर्ता को ऑनलाइन हो गया तो कभी भी कहीं से भी आराम से जो है कर सकता है कंप्लेंट, आसानी हो गई है, ठीक, शिकायत दर्ज करने की सुविधा हो गई है। दूसरा ये है कि जो भी कंप्लेनेंट है उसको ईमेल या एसएमएस के थ्रू बता दिया जाएगा कि हाँ भैया आपकी कंप्लेंट पहुंच गई है, और उसके बाद उसको ये भी पता चलता रहेगा कि उसकी कंप्लेंट पे क्या काम पे जो है क्या कार्य चल रहा है, कि मतलब स्टेटस क्या है। तीसरा, चौथा ये बात है इसमें कि जो आइडेंटिटी है कंप्लेनेंट की वो कॉन्फिडेंशियल, गोपनीय रखी जाती है और कोई भी जैसे कि सीवीसी हो गया, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, और सीबीआई हो गया, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तो अन्वेषण आयोग, तो ये जो है ब्यूरो, अन्वेषण ब्यूरो सॉरी, तो और भी इंक्वायरी एजेंसी जो है ये अपनी रिपोर्ट्स को डायरेक्टली Lokpal Online पे अपलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ रिमाइंडर भी दिया जा सकता है इंक्वायरी एजेंसीज को। भाई लोकपाल पूछेगा तो इन्हीं लोगों से, इंक्वायरी एजेंसीज से, तो रिमाइंडर भी भेज सकता है, अनुस्मारक भी भेज सकता है Lokpal Online जो है ये इंक्वायरी एजेंसीज को ईमेल और एसएमएस के थ्रू। और साथ ही साथ कोई मान लीजिए विश्लेषणात्मक रिपोर्ट तैयार करना है तो वो भी यहाँ पर Lokpal Online पे करी जाएगी। इससे क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट फीचर से क्वेश्चन बन सकता है। और जहां तक है ये कंप्लेनेंट की जो है गोपनीयता पे क्वेश्चन पूछ लिया कि भैया बताइए जो कंप्लेनेंट है उसका नाम पता सब देना पड़ेगा, तो आपने ये पढ़ा है, मेरी बात आपको याद है कि कंप्लेंट आप करो, कॉन्फिडेंशियल रहेगा, तो आप वहां पे आसानी से कर लोगे। Our next topic is from general studies paper 3 science and technology. देखिए ABU ROBOCON 2022, ठीक, आप देखो रोबोकॉन है 2022 है, घबराने की जरूरत नहीं है। india की तरफ से 2022 में, ठीक, रोबोट्स का कंपटीशन जो होगा वो दूरदर्शन होस्ट करेगा। इंटरनेशनल फाइनल जो होंगे रोबोकॉन 2022 में, अगस्त अगले साल भाई साहब 2022 में हो रहे। तो ये india का एक तरीके से रिकॉग्निशन है कि टेक्नोलॉजी फील्ड में india काफी बढ़ गया है, ठीक। तो रोबोकॉन 2022 अगस्त के महीने में 2022 में जो है ये दूरदर्शन इसको होस्ट करेगा, न्यू दिल्ली में होगा और इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के द्वारा। इस साल भी हुआ था भाई साहब, अभी हुआ था 12 दिसंबर को 2021 में चाइना में। अगला कब होगा? india में होगा आपका अगस्त में। थीम जो रखी गई है बहुत इंपॉर्टेंट, डीडी रोबोकॉन 2022 की थीम जो है क्या नाम है? लगोरी। लगोरी अजीब सा नाम है, इसलिए पूछा जाएगा जरूर, कंफर्म पूछा जाएगा, मैं बता रहा हूं, ये जरूर ध्यान रखना। जो रोबोकॉन की थीम है वो एक लगोरी नाम का रोबोट है, तो ऐसे करके याद कर सकते हो आप, ठीक। ये स्टार्ट किया गया था एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के द्वारा 2002 में, और ये ABU ROBOCON जो है ये हर साल जैसे ये रो, रोबोट आपको दिख रहे हैं, एक दूसरे रोबोट के सामने इनको रखा जाता है, कंपटीशन कराया जाता है। कुछ ऐसे कंप्लीशन टास्क वास्क के कंप्लीशन टाइप कराए जाते हैं किसी स्टिपुलेटेड गिवन टाइम में। तो देख रहे हैं ये रिमोट लेके बैठा हुआ है, इसको नचा रहा है, इधर उधर कुछ काम कर रहा है, तो उसमें जो जीतेगा भाई साहब उसी सबका जो है ब्रॉडकास्टिंग ये दूरदर्शन अभी करेगा न्यू दिल्ली में 2022 में अगस्त के महीने में, ठीक। और इसमें इसका जो एम है वो ये है कि जो भी यंग पीपल हैं, देख रहे हो सब यंग है, ठीक, तो इनके बीच में दोस्ती मतलब पैदा करनी है लोगों की, और इंजीनियरिंग और ब्रॉडकास्टिंग टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना है। ठीक, अभी हम लोग रिवीजन करेंगे सारा आखिरी में, बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा। अगला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर थ्री से, इकोनॉमी समझिएगा Q-COMMERCE. अब देखिए Q-COMMERCE या फिर क्विक कॉमर्स इसको बोल सकते हैं, क्विक तेज वाणिज्य। ठीक, कॉमर्स का मतलब क्या होता है? अदा मतलब आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट या फिर ट्रेड करना, व्यापार करना, वाणिज्य। तो इसमें एक चीज ये समझने वाली है आपकी कि जो संदर्भ है वो ये है कि एक ग्रोफर नाम की एक कंपनी है, एक बिग बास्केट नाम की कंपनी है। तो ग्रोफर जो है ये क्या करती है, जैसे कि सब्जियां ले आओ, ये खाने पीने का सामान ले आओ, जो भी कंज्यूमर प्रोडक्ट होते हैं, तो ये आपके घर पे जाके डिलीवर कर देते हैं। ठीक, अमेजॉन तो है वो भी सारे काम करने लगा है, अब फ्लिपकार्ट वो भी सारे काम करने लगा, कॉमर्स करने लगा। ठीक, ऑनलाइन ही सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन Q-COMMERCE इनमें इन सबसे जो है अलग ये है कि ये क्विक है। क्विक का मतलब समझ रहे हो? क्विक ये का मतलब ये है कि भैया तीस मिनट में आएगा, दस मिनट में आएगा। इसमें ये नहीं है कि अच्छा आपने बोल दिया, ऑर्डर दे दिया, हाँ जब मन होगा तब आएगा, ऐसा नहीं, क्विक। तो ग्रोफर जो है अभी इसने अपना नाम चेंज करके ब्लिंकिट रख लिया है, और इसने इसलिए रखा है क्योंकि बिग बास्केट से काफ़ी ज़्यादा ये अपना जो है मतलब पीछे हो गया। और सॉफ्ट बैंक बताइए किस कंट्री का है, तो उसका पैसा ग्रोफर में लगा हुआ, तो उसने कहा कि बिजनेस मॉडल चेंज करो, क्विक कॉमर्स को रखो। क्विक कॉमर्स खुद में एक क्वेश्चन बन सकता है, quick commerce versus e commerce, तो इनके बीच में क्या डिफरेंस है, ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा भी, इसका आंसर जरूर रखिए, बताइएगा। दस से तीस मिनट में ऑर्डर आ जाए ये सब। अच्छा, अब एक चीज़ आप खुद बताओ कि अगर किसी को क्विक कॉमर्स करना है तो आप कैसे करोगे? मान लीजिए ये एरिया है, ठीक, यहाँ पे सही से नहीं दिख रहा, यहाँ पे देखते हैं, ये एरिया है जहाँ पे जो एक मतलब आपका मोहल्ला है। तो अब आप ये बताओ कि ये मोहल्ला है और आपने अपना वेयर हाउस बना रखा है यहाँ, जो शहर से काफ़ी बाहर है, जो कि अभी कॉन्सेप्ट रहता था कि पूरे इस वेयर हाउस में सब इकट्ठा कर लो और जब ऑर्डर आए तो यहाँ से यहाँ भेजो। तो ये ज़्यादा अच्छा, जो कि अभी मौजूदा ग्रोफर का था, ये ज़्यादा बढ़िया तरीका है, या फिर इसी के आसपास आप कुछ जो है वेयर हाउस, छोटे-छोटे वेयर हाउस बना लो, ताकि जो है आप जो है बताओ यहाँ से जल्दी सामान पहुँचा पाओगे कि यहाँ से, यहाँ से। तो पहले तो ये फोकस क्विक कॉमर्स में रहता है कि पास में माइक्रो वेयर हाउस बनाओ, ना कि बहुत बड़े-बड़े वेयर हाउस, वो भी शहर के बाहर। जैसे आपने वॉलमार्ट वॉलमार्ट का देखा होगा, वो शहर के बाहर होते थे काफ़ी बड़े-बड़े, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि इन छोटे-छोटे माइक्रो वेयर हाउसेज में वो चीज़ें ज़्यादा रखो जो यहाँ पे डिमांड में है, ठीक। तो जो ज़्यादा जो डिमांड में प्रोडक्ट है, दो हज़ार आइटम कम से कम, उन सबको या फिर कितने भी, उन सबको इसमें ज़्यादा रखो, ठीक, ताकि जो है आसानी से जल्दी, क्योंकि ज़्यादा डिमांड इनकी है तो आप दे पाओगे। तो इस तरीके से इसको क्विक कॉमर्स में जो है बदला जा सकता है। क्वेश्चन यही है, differentiate between quick commerce and e commerce, economy में क्वेश्चन पूछा सकता है।
इकोनॉमी का बड़ा ही अच्छा टॉपिक जो है हमारा अगला आ गया है बैंक। ठीक, जैसे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स होते हैं, एसबीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, ठीक, ये शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक इसलिए बोला जाता है जो कि, अ, आरबीआई एक्ट में जो उसकी अनुसूची दूसरी में जो भी बैंक का नाम मेंशन किया गया है उनको शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक बोला जाता है। ठीक, और दूसरी होती है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज। तो आरबीआई ने 2020 नवंबर में ये कहा था कि ये दोनों लोग मिलकर बैंक, अभी एक एग्जांपल बताता हूं, एसबीआई ने अभी कोलैबोरेशन किया है अडानी के साथ में, अडानी कैपिटल के साथ में, कि भाई साहब दोनों, और आरबीआई ने इसको भैया जो है बताया है, आरबीआई ने इसको कहा है कि आप कर सकते हो तभी कर रहे हैं। तो अदानी कैपिटल ने मिलकर दो लोग, दोनों लोग जो है कुछ ऐसे सेक्टर्स को जिनको हम प्रायोरिटी सेक्टर्स बोलते हैं, बताऊंगा यहाँ पे मैंने जोड़ा हुआ है, उन सेक्टर्स को भी जो है ऋण मिल सके, कैपिटल मिल सके और उसमें आसानी हो सके, तो इसके लिए ये चीज़ अलाउ करिए। इसको को लेंडिंग बोलते हैं। मतलब कि अडानी कैपिटल क्या है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है और ये पूरा बैंक है। अब देखो बैंक जो होता है, अगर बाहर से आप ऋण लो तो बैंक से ज़्यादा आपको ब्याज देना पड़ेगा, लेकिन बैंक से आपको लो कॉस्ट जो है ब्याज पे मिल जाता है, कम पैसे में मिल जाता है लोन। और वहीं जो एन बी एफ सीज होते हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, इनकी पहुंच बहुत ज़्यादा है। मतलब जो आपके बैंकों की, जैसे कहते हैं यार ब्रांच ही नहीं है हमारे यहाँ, तो वैसे ही नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जैसे कि अडानी कैपिटल है, तो इनकी रीच बहुत अच्छी है, पहुंच बहुत अच्छी है, तो इनका जो है लो कॉस्ट पे पैसा और आसानी से आपकी एक्सेसिबिलिटी बन मिल जाए, अवेलेबिलिटी मिल जाए पास में, तो इन दोनों चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए ये बैंक एनबीएफसी को लेंडिंग की जो है शुरुआत करवाई गई है। आरबीआई ने परमिशन दी है और इसका एक एग्जांपल अभी एसबीआई अडानी कैपिटल आपको देखने को मिलता है। बात समझ में आ गई। अब जो ये हुआ है यहाँ पर, इन्होंने कहा है कि हम क्या करेंगे कि ट्रैक्टर खरीदने के लिए और कृषि संबंधित उपकरण खरीदने के लिए हम लोग लोन देंगे। ठीक, तो अब इसमें जब आरबीआई ने ये जब परमिट भी किया था तब भी उन्होंने कहा था कि प्रायोरिटी सेक्टर जो होते हैं उनमें लेंडिंग बढ़ सके, उसके लिए ये चीज़ हम को लेंडिंग को जो है अलाउ कर रहे हैं। प्रायोरिटी सेक्टर्स कौन कौन से हैं जहां पे लेंडिंग कराई जाती है, तो वो है ये, ये आरबीआई की वेबसाइट से मैंने निकाला है। एग्रीकल्चर आता है, अभी देखो ट्रैक्टर और उसकी बात हो रही थी ना कि अडानी ने बोला है, अडानी कैपिटल ने, तो एग्रीकल्चर जो है हमारा एक प्रायोरिटी सेक्टर में आता है। माइक्रो स्मॉल मीडियम, इनको याद कर लो, पूछेगा इससे डायरेक्टली कि बताइए इनमें से कौन कौन सा प्रायोरिटी सेक्टर में है या फिर नहीं है। ठीक, तो याद करो एमएसएमई, एक्सपोर्ट क्रेडिट, मतलब आप अगर जो है निर्यात कर रहे हो तो उसके लिए आपको ऋण चाहिए, तो वो education, housing, social infrastructure, renewable energy. अब इसमें एक चीज अगर आप, मैं आपको कहूं कि इसमें हेल्थ है कि नहीं है, तो नहीं है, ध्यान रखना। तो वहां पे प्रायोरिटी सेक्टर में ये जो है हेल्थ स्पेसिफिकली मेंशन्ड नहीं है। ठीक, ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। को लेंडिंग का मैंने आपको पूरा जो है कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझा दिया है। आपका ये 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी और अभी जो है 2020 में फिर से इसमें बोला गया है। वही सारी चीज़ें हैं कि दोनों लोग जो है मिलकर लेंडर्स की तरीके से काम कर सकते हैं, ऋण दे सकते हैं आसानी से, और काफ़ी उदारता भी इसमें लाई गई थी। को लेंडिंग मॉडल में वही है कि लो कॉस्ट और ग्रेटर रीच का फ़ायदा उठाया जाएगा। बैंक और एनबीएफसी का काफ़ी यहाँ पे टाई अप भी देखा गया है, मास्टर एग्रीमेंट भी करने पड़ते हैं भाई। ऐसा नहीं कि ये एसबीआई और अडानी ने मिलकर काम किया तो कोई एग्रीमेंट एग्रीमेंट हुआ है भाई साहब, पूरे पेपर्स हैं। तो एक तो ये एग्जाम्पल है, दूसरा एग्जाम्पल है यूनियन बैंक ऑफ india और कैपरी ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड, इन दोनों ने मिलकर भी को लेंडिंग एग्रीमेंट साइन किया है। समझ में आया? इकोनॉमी के आपके जो भी Topics हैं ऐसे ही बिल्कुल आसान बना दूंगा, आप लोग बस जुड़े रहिए हमारे साथ में as a C S F S team. ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही आसान है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे United Nation Convention on the Laws of the Sea. जैसे भारत की ये, जैसे आपका ये भारत है, ठीक है, भारत का प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय एरिया है, पेनिनसुला india है, तो यहाँ से समुद्र है, तो यहाँ से 200 नॉटिकल माइल तक, ठीक, तो ये जो आपका लॉ है, आपका United Nation Convention on Law of the Sea, उसके अंतर्गत हमें पता है कि 200 नॉटिकल माइल तक क्या होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। उसके बाद होता है हाई सीज, ठीक है ना। तो यहाँ तक जो है भारत के पास एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है आपका जो है, अगर बाहर से कोई कंट्री आता है तो उसको पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा भारत को, फिर यहाँ पे कुछ खोज वोज कर सकता है। अगर 12 नॉटिकल माइल तक देखोगे आप तो वो तो भारत का टेरिटोरियल वाटर है, तो यहाँ पे सिक्योरिटी, किसी को आना है जाना है, सबको सबको जो है भारत से परमिशन लेनी पड़ेगी। और अगर और 12 जोड़ दें इसमें, यानी कि यहाँ से 24, तो ये कंटिगुअस जोन होता है, कहीं कहीं पे होता है, कहीं कहीं पे नहीं होता है, ठीक। और यहाँ से आपका जो बेस लाइन है वहां से अगर आप पूरा 200 नॉटिकल माइल जोड़ो तो वो क्या वो कहलाता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ठीक। और उसके मतलब उसके आगे जो है हाई सी जोड़ाता है। इसी तरीके से और भी कंट्रीज की जो बाउंड्री है, लैंड और सी बाउंड्री है, वहां से जोड़ा जाता है। तो अब इस चीज़ के कॉन्सेप्ट को समझते हुए उसके बाद मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि भारत, अब आपको देखो चाइना क्या करता है साउथ चाइना सी में, और बहुत जगह बोलता है कि ये मेरा है, वो मेरा है, ये आइलैंड ये मेरा है, तो और जो है ट्रेड नहीं करने देंगे, यहाँ से नहीं जाने देंगे। तो इसीलिए क्वाड वार्ड में भी आपने सुना होगा, यूएसए भी कई बार बोलता रहता है, कई बार हवाई जहाज उड़ाता रहता है साउथ चाइना सी पे। तो चाइना एग्रेसिव है काफी, वो जो है लॉज ऑफ द सी जो कन्वेंशन है यूनाइटेड नेशन का, उसको ज्यादा जो है तवज्जो नहीं देता, मानता नहीं है। लेकिन india, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ये सब लोग कहते हैं कि देखो ऐसा है, ये जो लॉ बने हैं हम इस पर पूरा भरोसा करते हैं और इसको हम मानते हैं। और भारत ने यहाँ पर बोला, अभी बताया है पार्लियामेंट में कि भारत जो है यूनाइटेड अनक्लॉज को पूरी तरीके से मानता है और इसमें भरोसा रखता है और प्रमोट भी करता है कि free, open and rule based order होना चाहिए इंटरनेशनल लॉ में, ठीक है ना, कि आने जाने की भी आज़ादी होनी चाहिए, फ्री, कोई भी रोक नहीं सकता, कोई जो है फोर्सफुली हमको ज़बरदस्ती जो है नहीं हमें आने जाने से रोक सकता है। और अनक्लॉज के अंतर्गत हम इसका पूरा सपोर्ट करते हैं। और अनक्लॉज का जो है भारत एक पार्टी भी है, मतलब कि उसको साइन भी कर चुका है, रेटिफाई भी कर चुका है। और इसके अंतर्गत जो है नेविगेशन और ओवरफ्लाइट, मतलब उस एरिया के ऊपर अपना हवाई जहाज निकालने का, चाहे मिलिट्री हो चाहे सिविल हो, निकालने की भी स्वतंत्रता पर जो है पूरा जो है इसको विश्वास है। और ये चीज़ें सारी बताई भी गई हैं अनक्लोज 1982 के प्रिंसिपल और लॉ के अंतर्गत, तो हम उसको मानते हैं और इस पर जो है सपोर्ट भी करते हैं। अनक्लॉज जो है पहले इसको अलग अलग नाम से बोला जाता था, जो है अभी भी अलग अलग नाम इसके क्या है जरूर याद कर लो, upsc दूसरा नाम ज़्यादा पूछता है, तो अनक्लॉज तो नाम है ही है, साथ ही साथ इसका नाम है law of the sea convention या फिर law of the sea treaty. ठीक, इसका अनक्लॉज का जो है आपका एग्रीमेंट हुआ था, इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ था, और ये लीगल फ्रेमवर्क मैंने बताया ना जितना दूर है नॉटिकल माइल की, तो लीगल फ्रेमवर्क बताता है समुद्री जो भी एक्टिविटी हो रही है, आना जाना, व्यापार इधर उधर, ट्रेड और इन सब से जो है इसमें लॉज बताते हैं कि भैया कहाँ तक आपकी लिमिट है किसी कंट्री के, या फिर किसके बाहर क्या कोई रिसोर्स है, कोई मान लीजिए किसी को तेल निकालना है जो है क्रूड ऑयल, तो कैसे क्या कहाँ पे यूज़ कर सकता है, या फिर फिशिंग करना है तो कौन कहाँ पे कर सकता है, तो ये सारी चीज़ें इस लॉ के अंतर्गत निर्धारित करी गई हैं। अनक्लॉज जो है आपका जो तीसरा यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस हुआ था लॉ ऑफ द सी, उसमें जो है ये अनक्लॉज आया था 1982 में, और जो है इसने रिप्लेस किया गया था। इससे पहले जो चार ट्रीटी होती थी, चार जो है संधियां होती थी हाई सीज पे उन्नीस सौ अट्ठावन में, उनको रिप्लेस कर दिया था। और ये जो है उन्नीस सौ चौरानवे में जो है फोर्स में आ गया था अनक्लोज, जब गयाना ने जो है साठवें मेंबर की तरह तरह मतलब जो है रेटिफाई किया था इस ट्रीटी को। ठीक, अब यहाँ पे देखिए जो चीज़ मैंने पहले बताई फिर से आपको रिवाइज करा देता हूँ। जो भी एरिया देखिए, ये अगर भारत की मान लीजिए ये बाउंड्री है वो है लैंड और सी बॉर्डर है, तो यहाँ से लेकर टेरिटोरियल वाटर जो होगा वो है बारह। तो Nagoya area within the national jurisdiction जो है वो ये वाला एरिया है, ठीक है, ये वाला एरिया। तो आपका जो है यहाँ पे भारत जो है पूरा या पेट्रोलिंग भी कर सकता है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और जो भी रिसोर्सेज हैं फिशिंग विशिंग सब कर सकता है। ठीक, इसी में काफ़ी बवाल मचता रहता है india और श्रीलंका के बीच में, वो कहते हैं नहीं ये हमारा एरिया है यहाँ पे काफ़ी मतलब क्योंकि बाउंड्री पानी में जो है डिटरमाइन करना इतना आसान नहीं होता है। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक 200 नॉटिकल माइल है, ठीक, ये एनएम होगा, और फिर जो है इसके बा, बाद जो है ये हाई सीज आ जाता है। ठीक, तो ये जो है आपको ध्यान रखना है, अनक्लॉज के अंतर्गत आता है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका डिफेंस एंड सिक्योरिटी संबंधित जीएस पेपर थ्री में सुपरसोनिक मिसाइल सुपरसोनिक मिसाइल जो है असिस्टेड टॉर्पीडो सिस्टम बनाया गया है। Supersonic sonic missile assisted torpedo system बनाया गया है। किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ ने। व्हीलर आइलैंड ओडिशा में इसको लॉन्च करके उन्होंने टेस्ट भी कर लिया है। अच्छा बताइए, अब्दुल कलाम आइलैंड कहाँ पर है? ठीक है, अब्दुल कलाम आइलैंड कहाँ पे, क्वेश्चन है आप लोगों से। और ये जो मिसाइल सिस्टम है ये नेक्स्ट जनरेशन का है, स्टैंड ऑफ टॉर्पीडो में चलता है। इसकी फोटो अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये इस तरीके का है कुछ, देखो बिल्कुल मोबाइल है, आप ट्रक से इसको ले आ सकते हो। यहाँ पे ये जो पाइप है यहाँ से उठ के ऐसे खड़ा हो गया ये, और यहाँ से देखिए मिसाइल जाके, तो मतलब रिमोटली आप कहीं पे मोबाइल है आप जाके इसको जो है चला सकते हो। ठीक, अच्छा ये वाला जो सिस्टम बनाया गया है ये स्पेसिफिकली जो भी पनडुब्बी है उनको मारने के लिए बनाया गया है। ठीक, system has been design to enhance anti submarine warfare capability, और जिसकी की रेंज ज़्यादा है, जो कि पारंपरिक रेंज होती है टॉर्पीडो की उससे ज़्यादा है। इस मिसाइल में टॉर्पीडो भी है, आपका पैराशूट डिलीवरी सिस्टम भी है, ये सारी चीज़ें हैं। दो स्टेज का इसमें सॉलिड प्रोपल्शन है, ठीक, आपका प्रणोदन है और आपका जो है इलेक्ट्रो मैकेनिकल एक्चुएटर है, प्रेसिजन इनर्शियल नेविगेशन है, ये सारी चीज़ें हैं। ग्राउंड मोबाइल लॉन्चर है इसमें, जैसे कि अभी आपको दिखाया ट्रक से चल रहा था ये, और डीआरडीओ की लेबोरेटरीज ने बनाया, सिंपल सी चीज़ है। अच्छा, यहाँ पे कुछ वर्ड यूज हुए हैं जैसे कि सुपरसोनिक, तो सोनिक यानी कि साउंड की जो स्पीड होती है उसके ऊपर आप जाते हो तो उसको सुपरसोनिक बोला जाता है। ठीक, इसको इसको देखो ये भी कह सकते हो आप कि मार्क वन यानी कि स्पीड की जो साउंड की जो स्पीड होती है उससे ज़्यादा कितना माना जाता है ये अप्रॉक्सीमेटली तीन सौ तैंतालीस, forty three, three forty three point two metre per second. ठीक, स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है? थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। एक लाइट ईयर बताइए डिस्टेंस होती है ये कितना होता है किलोमीटर्स में बताइए। और एस्केप वेलोसिटी जो होती है कि मतलब आप भारत की सॉरी अर्थ की जो गुरुत्वाकर्षण है उसके बाहर निकल जाएं, वो होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ठीक, ये सारी चीज़ें वैल्यू एडिशन में आपके लिए मैंने यहाँ पर बताई हैं। ठीक, अगला और आज, आज का हमारा टॉपिक आखिरी जो है वो है आपका हरनाज संधू। ये आपका जीएस पेपर वन में आएगा, आपका सोसाइटी संबंधित। हरनाज संधू जो है हमारी भारत की मिस india थी, ये अब दुनिया की और कहेंगे मिस यूनिवर्स बन चुकी हैं भारत की तरफ से तीसरी। ठीक, ये 21 साल की हैं। अब देखो यहाँ पे 21 का बड़ा खेल हुआ है, ऐसे ट्रिक्स आपको याद रखनी चाहिए। 2021 में 21 साल बाद 21 साल की हरनाज संधू मिस यूनिवर्स बनी। 21 साल पहले जब ये पैदा हुई थी तब उसी साल 2000 में लारा दत्ता मिस यूनिवर्स बनी थी, और लारा दत्ता से भी पहले उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन जी जो है मिस यूनिवर्स बनी थी। ठीक, ये ब्यूटी कॉन्टेस्ट तो है, लेकिन ब्यूटी का मतलब आप लोग को जो पता है मेरे ख्याल से उससे थोड़ा अलग होता है। ब्यूटी जो है बाहर से दिखने वाली भी है और यहाँ पर उनको मिस यूनिवर्स या फिर मिस वर्ल्ड बनाया जाता है जिनकी ब्रेन की ब्यूटी भी ज़्यादा अच्छी होती है। तो यहाँ पे ब्रेन की भी ब्यूटी देखी जाती है। तो आप लोग को इसलिए जो क्वेश्चन से पूछे गए, जैसे क्लाइमेट चेंज पे उन्होंने जो वो जवाब दिए खूबसूरत, उसकी वजह से इन लोग को ये वाले जो है खिताब मिलते हैं। तो इस ब्यूटी जो अंदरूनी ब्यूटी है उसको, ब्रेन की ब्यूटी है, इसको भी जरूर नज़रअंदाज मत करिएगा। ठीक, तो चलिए क्विक सर्वे रिवीजन कर लेते हैं 15 दिसंबर का। देखिए, पहला हमारा टॉपिक था GREENFIELD AIRPORTS। अभी इन प्रिंसिपल जो है अप्रूवल दे दिया गया है 21 नए GREENFIELD AIRPORTS को मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा। दो स्टेज में जो है अप्रूवल दिया जाता है। स्टेज पहला ये होता है कि साइट क्लियरेंस करनी होती है भैया कि एयरपोर्ट बनाओगे कहाँ, स्टेट गवर्नमेंट या फिर एयरपोर्ट डेवलपर जो होते हैं जैसे जीएमआर ये सब, तो वो प्रपोजल देते हैं, क्लियर करते हैं साइट क्लियरेंस, उसके बाद फिर प्रपोजल देते हैं मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को, वो इन प्रिंसिपल जो है अप्रूवल देता है, तब ये जो है एयरपोर्ट बनते हैं। GREENFIELD और ब्राउन फील्ड के बीच में डिफरेंस ये होता है, GREENFIELD एकदम नया होता है, स्क्रैच से बनता है। ब्राउन फील्ड कोई मान लीजिए पहले से बना हुआ है, उसमें कुछ एक्सपेंशन है, कुछ रेट्रोफिटिंग हो रही है, तो उसको ब्राउन फील्ड बोला जाता है प्रोजेक्ट। ठीक, ये चीज़ है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है सेकेंड एडिशन अभी WATER INNOVATION CHALLENGE का हो रहा है और इसमें जो है भारत की तरफ से एम यानी कि अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और दूसरा है डेनमार्क टेक्निकल यूनिवर्सिटी, डेनमार्क की जो एम्बेसी india में, ये दोनों मिलके पूरे दुनिया के जो वाटर चैलेंजेस हैं उनके इनोवेटिव सोल्यूशन ढूंढने के लिए कार्य कर रहे हैं। इस चैलेंज में india की तरफ से यंग टैलेंट को जो है बढ़ाया जाएगा, उनमें स्किल्स दी जाएंगी और जो जीतेगा वो वर्ल्ड वाटर कांग्रेस 2022 में जो होने वाला है उसमें भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व करेगा। ठीक, new gas stove लाया गया है पीएनजी के लिए। देखिए, एक तो एलपीजी होता है, गैस होता है, ये पीएनजी जो है ये पेट्रोलियम नेचुरल गैस नहीं है, ये पाइप्ड नेचुरल गैस है। इसमें क्या होता है कि जो अगर आप एलपीजी में यूज होने वाला जो गैस स्टोव होता है उसको आप पीएनजी में लगाओगे तो नहीं चलेगा। ठीक, कुछ संशोधन करना पड़ता है, लेकिन वो संशोधन करने के बाद भी जो आपकी थर्मल एफिशिएंसी है खाना पकाने के लिए वो घट जाती है। तो इसी चीज़ के लिए पीएनजी में अच्छी थर्मल एफिशिएंसी की, ताकि कम ईंधन में ज़्यादा खाना पक सके, उसके लिए नया गैस स्टोव बनाया गया है। इसमें india की तरफ से पीसीआरए, ठीक है, एक संस्था है पेट्रोलियम रिसर्च के से संबंधित, और दूसरा आईआईपीएम इंडियन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट जो है देहरादून, इन दोनों ने मिलकर जो है नया गैस स्टोव बनाया है जो कि डोमेस्टिक पीएनजी के लिए यूज हो सकेगा। और इसकी जो थर्मल एफिशिएंसी है वो 55% है। अगर आप संशोधित एलपीजी वाले की एफिशिएंसी देखोगे तो वो करीबन 40% होती है, जो कि कम होती है। और इसको बना लिया है तो इसको मार्केट करेगा ईईएसएल। ईईएसएल जो वही संस्था है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत है, जो कि आपका एलईडी वाले जो वितरण किए गए थे उसको बेचता था, वही वाली संस्था है ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत, जो कि ई मार्केट भी करेगा नए गैस स्टोव को। ठीक, लोकपाल जो है भाई साहब अब हो गया है पूरी तरीके से ऑनलाइन। अभी तक जो लोकपाल और लोकायुक्त जो एक्ट था उसके अंतर्गत आप हैंड के थ्रू जो भी प्रणाली होती थी वो सब कुछ हैंड, ईमेल, बाई पोस्ट जाता था। आपका कंप्लेंट आप करते हो लोकपाल लोकायुक्त एक्ट के अंतर्गत कंप्लेंट आप करते हो किसी पब्लिक फंक्शनरी यानी कि सार्वजनिक पदाधिकारी के खिलाफ, तो वो जो है कंप्लेंट है आपकी सारी बाई हैंड ये सब जाती थी। अब ये जो भी पूरा प्रोसेस होता है वो पूरा ऑनलाइन कर दिया गया है, एनआईसी ने इसको बनाया है और सिक्योरिटी ऑडिट किया गया है आपका सर्ट इन के द्वारा। सर्ट इन, सर्ट इन क्या है आपका साइबर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। ठीक, लोकपाल पहले भारतीय भारत के कौन से रहे हैं अभी इस समय? पिनाकी चंद्र घोष, घोष, ठीक, पिनाकी चंद्र घोष जो पहले लोकपाल हैं उन्होंने इनॉग्रेट किया है। एनआईसी इसमें बता दिया मैंने सारी चीज़ें आपको। और इसमें आपकी कई सारी जो भी कंप्लेनेंट होगा ऑनलाइन उसकी पहचान को गोपनीय रखा जाएगा। ठीक, ये एक सबसे बड़ा इसमें जो है इसका फीचर है। ABU ROBOCON 2022 दूरदर्शन जो आपका है वो उसको होस्ट करेगा, न्यू दिल्ली में ही होने वाला है अगस्त के महीने में 2022 में। इस साल अभी 12 दिसंबर को हुआ था चाइना में। इसमें रोबोकॉन है, रोबोट का कंपटीशन होता है, कुछ टास्क दिए जाते हैं टाइम में, कुछ टाइम लिमिट में उनको करना होता है। इसका जो है पूरा जो है ये दूरदर्शन देखेगा आपका 2022 में अगस्त के महीने में। ठीक, तो ये काफ़ी भारत की जो टेक्नोलॉजी में बढ़ रही है, बढ़ रहा है मतलब इसकी औहदा, तो वो उसको ये दर्शाता है। बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो है को लेंडिंग कर सकते हैं। देखो बैंक जो है सस्ते में ऋण देता है बाहर के मुकाबले, और जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज होती है उनकी पहुंच ज़्यादा अच्छी होती है। तो सस्ते में जो है लोन मिले यानी कि अफोर्डेबल लोन मिले लोगों को, और जो है पहुंच अच्छी हो यानी कि अवेलेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी भी बढ़ेगी। तो इन दोनों के को मिलाकर को लेंडिंग का जो प्रावधान है वो आरबीआई ने जो है इसको मंजूरी दे दी थी, परमिट कर दिया था 2018 से। अभी फिर से नवंबर 2020 में इस पर जो उन्होंने बोला कि आप लोग करिए, और इस इसके लिए क्या करना होता, बैंक और एनबीएफसी को जो है एक एग्रीमेंट करना होता, समझौता करना होता, फिर वो जो है को लेंडिंग कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल अभी जो रिसेंटली आया है वो है कि एसबीआई और अदानी कैपिटल मिलकर जो है आपके ट्रैक्टर और कृषि उपकरण को जो के लिए जो है ऋण देंगे। ठीक, और जो आरबीआई ने परमिट दिया किया है तो ये किसी धन्ना सेठों को जो है लोन मिले इसके लिए नहीं है। इसके लिए उन्होंने कहा कि जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग होती हैं, जो क्षेत्र हैं, उनमें बढ़ावा दिया जा सके, कम पैसे में और पहुंचे लोगों के पास में, पहुंच ज़्यादा हो सके, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कम दरों में ऋण मिल सके, उसके लिए ये प्रावधान किए गए हैं। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में जो है जैसे education हो गया, एमएसएमई हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, इन सब का होता है, मैंने ऊपर अभी इसको पढ़ाया था।
ठीक, इसमें हेल्थ नहीं है स्पेसिफिकली मेंशन, ध्यान रखिएगा। एग्रीकल्चर भी है इसमें, जिसमें अभी ट्रैक्टर और बहुत सारी बात हुई। अनक्लॉज जो होता है आपका United Nation Convention on the laws of the sea, ये जैसे कि आप जैसे मान लीजिए भारत की ये बाउंड्री है, तो इस बाउंड्री से 12 नॉटिकल माइल तक जो है भारत का टेरिटोरियल वाटर है, मतलब यहाँ पे सुरक्षा, रिसोर्सेज, फिशिंग ये सब कर सकते हैं। ठीक, इसके और 12 आगे जाओगे आप तो ये कंटिगुअस वाटर होता है, कहीं पे होता है कहीं पे नहीं होता है। लेकिन यहाँ से ये जो आपकी टेरिटोरियल बेस लाइन है, यहाँ से अगर आप 200 नॉटिकल माइल जाओगे तो ये होता है आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। इसमें जो बाहर के जो लोग हैं जिसके पास कैपेसिटी है वो लोग आके यहाँ पर रिसोर्सेज को वो कर सकते हैं। और 200 नॉटिकल माइल के बाद जो है आपका होता है हाई सीज। अब यहाँ पर ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन या फिर टेरिटोरियल वाटर में मान लीजिए कोई शिप से आ रहा है या फिर हवाई जहाज से निकल रहा है, तो उस पर जो है लोगों को जो है बताना पड़ेगा, ठीक, या फिर फ्लैग झंडा अपना बताना पड़ेगा कि हम इस कंट्री के हैं, या फिर पहले से इन्फॉर्म करना पड़ेगा। तो अभी भारत ने बोला है, अब देखो इन सब अनक्लोज को जो है चाइना नहीं मानता है। चाइना जो है साउथ चाइना सी में बहुत ज़्यादा वो करता है, ट्रेड वेड करने में दिक्कत करता है, ये कहता है हमारे यहाँ मत उड़ो, यहाँ मत जाओ। यूएसए जो है बार बार आपने पढ़ा भी होगा, यूएसए ने हवाई जहाज वहाँ से गुजारा, यहाँ से गुजारा, तो ये सब यही है। और इसी को जो है पुख्ता पुख्ता करते हुए india ने भी अभी बोला है कि भाई साहब हम तो पार्टी हैं अनक्लॉज के, और हम भी दुनिया में फ्री ओपन नेविगेशन और जो है आना जाना कॉमर्स के लिए हम इसके पक्ष में हैं, और इस लॉ को हम भली भांति पूरी तरीके से सपोर्ट भी करते हैं और प्रमोट भी करते हैं। ठीक, उन्नीस सौ बयासी में ये आया था आपका, और जब और मतलब ये लॉ आया था और उन्नीस सौ चौरानवे से जो है ये फोर्स में आ गया था, कार्यान्वित हो गया था। जब गयाना एक कंट्री है उसने साठवें मेंबर की तरह इसको रेटिफाई किया था तब। ठीक, supersonic missile assisted torpedo system बनाया गया है और इसको डीआरडीओ ने बनाया है। इसका मेन एम यह है कि जो सबमरीन होती है पनडुब्बी, उसको जो है खत्म कर देना। ठीक, तो ये चीज है इसके लिए जो है सुपरसोनिक, सुपरसोनिक मतलब कि साउंड की स्पीड से ज्यादा स्पीड। ठीक, साउंड की स्पीड जो है करीबन ये three forty three point two metre per second से ज़्यादा की स्पीड जो है, स्पीड से ये मिसाइल जाती है। हरनाज संधू जी जो है आपकी मिस यूनिवर्स बन गई। इसमें 21 का फेर हुआ है यहाँ पर। 21 का फेर क्या है कि 2021 में 21 साल की हरनाज संधू 21 साल बाद भारत की तरफ से तीसरी मिस यूनिवर्स बनी। इससे पहले 2000 में जब लारा दत्ता बनी थी तब जो है हरनाज संधू पैदा हुई थी, और उससे भी पहले आपका सुष्मिता सेन जी उन्नीस सौ चौरानवे में मिस यूनिवर्स बन चुकी हैं। यही तीन अभी तक बनी है। अच्छा बताइए मिस वर्ल्ड कौन कौन बनी है, देखते हैं कौन कौन जवाब देता है। तो इसी के साथ में आज का सेशन हम लोग खत्म होता है पंद्रह दिसंबर का। अगर आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज लाइक बटन तोड़िए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए, शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कराकर। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छह बजे, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।